नमस्कार, खरी खरी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आंचल। झारखंड में bjp बड़े खेल करने की तैयारी में थी, लेकिन उसके साथ भी बड़ा खेल हो गया है। दरअसल हुआ कुछ ऐसा है कि Hemant Soren दिल्ली पहुंचे तो ईडी सीबीआई जो है वो किस तरीके से सक्रिय नजर आए। ऐसे में बताया जा रहा था कि ईडी ने अब Hemant Soren को गिरफ्तार करने के लिए उनके घर पर छापेमारी की है और उसके बाद तुरंत ये खबर आई कि उनके घर से कैश मिला है और इसके साथ ही उनकी कार भी जब्त कर ली गई। तमाम तरह की खबरें आई। bjp के द्वारा यह भी बताया गया कि झारखंड के सीएम लापता हैं। अब ऐसे में बड़ी खबर यह आ रही है कि झारखंड के जो सीएम हैं वो झारखंड पहुंच गए हैं और वहां पहुंचने के बाद उन्होंने बड़ा ऐलान कर दिया है। उनका यह कहना है कि झुकूंगा नहीं। एक पोस्टर भी उनके तरफ से जारी किया गया है, लेकिन इसी बीच एक बड़ा बयान उनका आया, वो चर्चा का विषय बना हुआ है। आप पोस्टर देख रहे हैं कि मैं झुकेगा नहीं, Hemant Soren का ये पोस्टर है। और किस तरीके से आप देख रहे हैं कि झारखंड में bjp बड़ा खेल करने की तैयारी में थी और उसके उसको झटका लगता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि Hemant Soren के जो नेता हैं वो ये बता रहे हैं, जेएमएम पार्टी के नेता मनोज पांडे ये कह रहे हैं कि एक बड़ी रणनीति के तहत ही हम आगे बढ़ रहे हैं। क्या कुछ रणनीति है वो हम आपको नहीं बताएंगे, लेकिन उसी रणनीति के तहत आगे बढ़ रहे हैं। अब इससे पहले आपने देखा कि कई तरीके से ऐसे ही bjp जिस पर आरोप लग रहा है, विपक्ष आरोप लगा रही है कि bjp के ही इशारे पर ईडी सीबीआई जो है वो काम कर रही है और लगातार विपक्ष के नेताओं को टारगेट पर लिया जा रहा है और उन्हें निशाना बनाकर उन्हें जेल में डालने की कोशिश हो रही है। ऐसे में बुरी तरह से भाजपा घबराई हुई है, क्योंकि जिन जिन राज्यों में उसे अपनी हार दिखाई दे रही है वहां वहां पर ईडी और सीबीआई सक्रिय हो गई है। अब ऐसे में आपने देखा कि बिहार में भी इसी तरीके से ईडी सीबीआई सक्रिय नजर आ रही है। अब झारखंड में भी लोकसभा की चौदह सीटें हैं और Hemant Soren ये दावा कर रहे थे कि चौदह में से बारह सीटें जो है वो हम जीतेंगे, तेरह सीटें जो है हम जीतेंगे। लेकिन अब जैसे ही bjp को उसकी सर्वे रिपोर्ट सामने आती है और उसे पता चल जाता है कि हम वहां पर हार रहे हैं, विपक्ष आरोप लगा रहा है कि bjp घबराहट में है, इसीलिए उसके इशारे पर ईडी सीबीआई काम कर रही है, bjp सरकार जो है विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। अब क्या कुछ कहना है जेएमएम का, क्योंकि मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने की कोशिश ईडी के तरफ से की गई है, ऐसा दावा किया जा रहा है। और बताया जा रहा था कि दिल्ली वाले घर में Hemant Soren के इसीलिए छापेमारी की गई थी कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लेकिन वो यहां पर एक तरीके से bjp को चकमा देते हुए और ईडी सीबीआई जैसा कि जैसा कि विपक्ष दावा कर रहा है कि उसी के इशारे पर काम कर रही है, उसे चकमा देते हुए वो झारखंड पहुंच गए हैं और वहां पहुंचकर उन्होंने एक बड़ी रणनीति पर काम करने का ऐलान कर दिया है। क्या कुछ कहना है जेएमएम नेता मनोज पांडे का, उनका बयान आपको सुनाएंगे, लेकिन आगे विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि इस रणनीति की बात Hemant Soren की तरफ से की जा रही है, कौन सी ऐसी रणनीति है जिसके आगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सारी जो तिकड़मबाजी है, जो मोदी सरकार पर आरोप लग रहे हैं कि वो तिकड़मबाजी कर रही है और जीतने के लिए लगातार विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है, वो सारी तिकड़मबाजी फेल होती हुई नजर आ रही है। अब इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे सहयोगी, हमारे ऑनलाइन एडिटर अमलेंदु उपाध्याय जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
अमलेंदु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमलेंदु जी, देख रहे हैं आप किस तरीके से एक बड़ी साजिश जो है वो रची जा रही है और विपक्ष के नेताओं को लगातार निशाना बनाया जा रहा है। ऐसे में बताया यह जा रहा था कि जल्द ही हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और bjp तो यहां तक दावा कर रही है, आप देखें निशिकांत दुबे और तमाम जो bjp के सांसद हैं, नेता हैं, वो बयान दे रहे हैं कि कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री बनाने की कोशिश चल रही है। मतलब इसका यह है कि ईडी जो है वो गिरफ्तार करने जा रही है हेमंत सोरेन को और इसीलिए घर पर छापेमारी हुई थी, जहां पर बताया जा रहा है कि 35 लाख, ला, लाख का कैश भी जब्त हुआ है और कार भी उनकी जब्त कर ली गई है। ये बड़े छापेमारी जो है उनके तरफ से की गई है। तो इसमें गिरफ्तारी जो है वो हेमंत सोरेन की होने वाली थी, लेकिन यहां पर चकमा देकर वो झारखंड पहुंच गए हैं।
देखिए, असल में हेमंत सोरेन जो थे वो समझ गए थे कि क्या होने जा रहा है, तो इसीलिए उन्होंने किया। क्योंकि अगर वो दिल्ली में होते तो यहाँ ईडी उनको आसानी से गिरफ्तार कर सकती थी, क्योंकि वो राज्य के बाहर है। अब चूंकि वो रांची पहुंच गए हैं, रांची में है, तो अब ईडी के सामने अब दिक्कत ये है कि वहाँ उनका नया कानून जो पास हो चुका है उसके अनुसार अब ईडी को उस राज्य के कानून के अनुसार अब काम करना पड़ेगा। तो अब वहाँ जो है वो एक तरीके से थोड़ा ठीक महसूस करेंगे। उधर भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से हल्ला मचा रही थी, इसमें भारतीय जनता पार्टी चाहती क्या है, देखिए जहाँ जहाँ उसको खतरे नजर आ रहे हैं इंडिया गठबंधन के साथ, भारतीय जनता पार्टी वहाँ वहाँ इसी तरीके की कार्रवाई करके सरकारों को स्थिर करना चाहती है। बिहार में उसने ये काम कर लिया, वहाँ उसको एक तरीके से सफलता मिल गई कि वहाँ की सरकार उन्होंने गिरा दी एक तरीके से कहा जाए, और नीतीश कुमार को अपनी तरफ मिला लिया। अब उसके बाद वो झारखंड का नंबर समझा जा रहा था कि झारखंड में किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी वहाँ काम करे और भारतीय जनता पार्टी वहाँ हेमंत सोरेन को हटा करके अपनी सरकार बनाए या राष्ट्रपति शासन लगाए, इस तरीके की उस पर काम करे। लेकिन हेमंत सोरेन ने भारतीय जनता पार्टी की इस प्लानिंग को एक तरीके से फेल कर दिया है। पहले भी चर्चा हुई थी कि जब जाने वाली थी ईडी की, अपने हेमंत सोरेन जो है वो उन्होंने बैठक बुला ली है विधायकों की और अपनी पत्नी को जो है वो मुख्यमंत्री बना देंगे, खुद इस्तीफा दे देंगे। लेकिन उसके बाद हेमंत सोरेन जो थे वो सामने आए और कहा कि नहीं, हम जो है वो झुकने वाले नहीं और ईडी सीबीआई सबका जो सामना करेंगे। तो हेमंत सोरेन लगातार जो है वो एक तरीके से कहा जाए केंद्र सरकार और मोदी जी जो प्रधानमंत्री मोदी हैं उनकी आंख में आंख डाल करके बात कर रहे हैं और सीधे सीधे जो वो आईना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिखा रहे हैं कि आपकी ईडी सीबीआई के बल पे जो है आप सरकार अस्थिर नहीं कर सकते हैं। असली बात यह है कि जो भारतीय जनता पार्टी है उसको 2019 में झारखंड में 14 में से बारह सीटें जो थी वो एनडीए को मिली थी, मतलब भारतीय जनता पार्टी और उसका जो सहयोगी आजसू था उसको। आजसू भारतीय जनता पार्टी से अलग हो चुका है और भारतीय जनता पार्टी को अकेले वहाँ चुनाव में जाना होगा। हेमंत सोरेन ने अभी पिछले दिसंबर में ही, इसी दिसंबर में जो अभी गया है दिसंबर, इसमें एक दावा किया था कि हम चौदह में से तेरह सीटें जो है वो हम जीतेंगे, वहाँ इंडिया गठबंधन जीतेगा। तो हेमंत हेमंत सोरेन की सरकार जिस तरीके से वहाँ काम कर रही है, एक तरीके से कहा जाए कि वो आदिवासी मुख्यमंत्री हैं और आदिवासियों के हित के लिए उन्होंने जिस तरीके से वहाँ काम किए, उसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी काफ़ी ज़्यादा बेचैन थी। इससे पहले भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार थी उसके जो मुख्यमंत्री रहे थे रघुवर दास, जो अब गवर्नर बना दिए गए हैं, उन रघुवर दास के ऊपर भ्रष्टाचार के बहुत सारे आरोप थे और यहाँ तक कि जो भारतीय जनता पार्टी के ही मंत्री एक रहे थे सरयू राय, वो भारतीय जनता पार्टी से इस्तीफा देकर के और रघुवर दास के खिलाफ चुनाव मैदान में उतर गए और उन्होंने भ्रष्टाचार के बहुत सारे आरोप लगाए थे और उन्होंने रघुवर दास को हरा भी दिया था। तो भारतीय जनता पार्टी वहाँ अभी भी उसी एंटी इनकम्बेंसी से जूझ रही है। तो भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि अगर छोटे छोटे राज्य जहाँ इस दस दस बारह बारह सीटें भी हैं, अगर वहाँ से भी इंडिया गठबंधन इस तरीके से आगे आएगा तो भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा। झारखंड उन राज्यों में है जहाँ से 2019 में भारतीय जनता पार्टी को अपार सफलता मिली थी। तो भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके से झारखंड की सरकार को अस्थिर करना चाहती है ताकि लोकसभा चुनाव से पहले वहाँ का प्रशासन उसके हाथ में आ जाए, जिस तरीके से बिहार का प्रशासन भारतीय जनता पार्टी के हाथ में आ गया है। अब जिस तरीके से शंकाएं व्यक्त की जाती हैं, विपक्ष जिस तरीके के आरोप लगाता है कि भारतीय जनता पार्टी प्रशासनिक मशीनरी के जरिए जो है वो चुनाव जीतती है, जनता उसको चुनाव नहीं जिताती है, ये उनका आरोप है, ये भारतीय मतलब विपक्ष का कहना है।
जी
आज भी जो है congress ने जो उनके मुख्य प्रवक्ता रहे हैं पहले और महासचिव हैं रणदीप सिंह सुरजेवाला, उन्होंने एक पूर्व आईएएस अधिकारी के पत्र का हवाला देते हुए सवाल उठाए हैं कि जो कंपनी वोटिंग मशीनें बनाती है उस कंपनी में जो है भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी के कार्यकर्ता जो है वो पदाधिकारी हैं, उसका संचालन करते हैं। तो इसको लेकर के सवाल उठाए हैं और ये मसला काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ रहा है। तो जिस तरीके की सब चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी असल में प्रशासनिक मशीनरी के जरिए ही लगता है कि भारत चुनाव जीतने की कोशिश करना चाहती रही होगी या चाहती होगी, जिसको Hemant Soren ने एक तरीके से कहा जाए तो वो निष्क्रिय कर दिया है। और फिलहाल Hemant Soren जो है वो रांची में मौजूद हैं। अभी थोड़ी देर पहले उनकी बाइक सब आ रही थी कि वो रांची पहुंच चुके हैं दिल्ली से, और रांची पहुंचने के बाद वो लोगों से मुखातिब हुए हैं। आज उनके विधायक दल की बैठक भी है और उन्होंने ईडी को कहा है कि आप इकतीस जनवरी को आकर के हमसे आप रांची में पूछताछ जो करना वो आप कर सकते हैं। तो ईडी अब कल जो है वो जाकर के शायद उनसे पूछताछ रांची में करेगी।
जी
तो एक तरीके से Hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी की जो ईडी के जरिए रणनीति बन रही थी उसको जो है वो धता बता दिया है। और दिल्ली में ईडी जो थी गिरफ्तार करती तो उससे Hemant Soren ने एक चकमा दे करके भारतीय जनता पार्टी को एक तरीके से आईना दिखा दिया है। चलिए
जी जी। और इसी बीच अगर देखा जाए तो जिस तरीके से जेएमएम ने ये कह दिया है, ऐलान कर दिया है कि हम झुकने वाले नहीं हैं, Hemant Soren का पोस्टर भी लॉन्च हो गया, हमने आपको वो भी दिखाया। और इसके साथ ही उनके द्वारा ये भी बताया जा रहा है अमलेंदु जी कि एक रणनीति के तहत ही हम काम कर रहे हैं। और जैसे कि आपने बताया कि झारखंड में अब कानून भी बन गया है और जिस तरीके से आप देखें कि अन्य राज्यों में भी यही ईडी और सीबीआई का खेल चल रहा है, तो झारखंड में कुछ ऐसा ना हो उसके लिए पहले ही रणनीति तैयार कर ली गई है। और इससे पहले एक बैठक भी हुई थी, आपने देखा था किस तरीके से Hemant Soren ने एक बड़ी बैठक ली थी, जिसके बाद bjp का यह कहना था कि कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री बनाने के लिए बैठक हुई है। लेकिन उसके बाद जब Hemant Soren निकलते हैं बैठक से और उसके बाद जेएमएम का यही कहना होता है कि मुख्यमंत्री Hemant Soren ही रहेंगे और जो कुछ भी चल रहा है हम उसका मुकाबला करेंगे और आने वाले दिनों में क्या कुछ आगे हम कार्रवाई करते हैं और क्या कुछ होगा वो आपको देखना होगा। और उसके बाद ही बताया गया कि एक रणनीति जो है उसके तहत वो आगे बढ़ रहे हैं, तो वो झुकने वाले नहीं हैं और वो इस्तीफा पेश करने वाले नहीं हैं। उम्मीद तो bjp की तरफ से यही की जा रही थी कि वो इस्तीफा दे देंगे और उसके बाद उन्हें उठाकर जेल में डाल दिया जाएगा। अब अगर आप दिल्ली में देखें तो अरविंद केजरीवाल पर भी गिरफ्तारी की तलवार जो है वो लटक रही है और ठीक वैसे ही Hemant Soren पर भी अब आप देखिए इन राज्यों में जहां जहां पर विपक्ष के नेताओं की, विपक्षी जो दल हैं उनकी सरकार है, वहां पर इस तरीके से कार्रवाई हो रही है। लेकिन सवाल यही ईडी सीबीआई को लेकर उठ रहा है कि वो नेता जो अभी तक जिन पर कार्रवाई हो रही थी, अगर वो bjp के साथ आ गए, एनडीए गठबंधन में आ गए, तो उन पर कार्रवाई बंद हो गई। प्रताप सरनाइक, अजीत पवार, छगन भुजबल, तमाम जो नेता हैं उन पर क्या कुछ केस लगा हुआ है और आगे क्या कुछ कार्रवाई हो रही है, उस पर जनता भी सवाल पूछ रही है। लेकिन आखिर इन्हीं नेताओं को क्यों टारगेट किया जा रहा है?
देखिए, किसी नेता को टारगेट किया जाना गलत, गलत नहीं है कि अगर किसी ने मान लीजिए कोई भ्रष्टाचार किया है, कोई एजेंसी जांच कर रही है तो वो निश्चित तौर पर जांच कर सकती है, उसमें कोई दो राय नहीं है कि वो, वो जांच कर सकती है, एजेंसी का अपना अधिकार है और राजनीति में भ्रष्टाचार होना भी नहीं चाहिए।
जी। जी।
हालांकि आजकल की राजनीति में कौन ईमानदार है और किस तरीके से राजनीतिक दल चलते हैं ये जनता भी अच्छे तरीके से जानती है, सब अच्छे तरीके से जानते हैं। भारतीय जनता पार्टी के जो पाँच सितारा दफ्तर जो है सारे देश भर में जो बन रहे हैं वो किस तरीके से बन रहे हैं ये भी सब जनता जानती है। तो इसलिए भ्रष्टाचार के ऊपर कोई मतलब कोई ज्ञान अगर देता है किसी कोई राजनीतिक दल किसी दूसरे राजनीतिक दल को, तो वो पहले अपने गिरबान में झांक करके देखे भ्रष्टाचार के ऊपर क्या है। लेकिन जो आपने प्रश्न उठाया, महत्वपूर्ण बात यही है कि वो छगन भुजबल जिनके ऊपर ईडी की कार्रवाई चल रही थी, वो ईडी जाकर के अदालत में कह देती है कि उनकी फाइल गायब हो गई है, उनकी फाइल गायब हो जाती है।
जी।
जिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है मध्य प्रदेश में जब खड़े होकर कहते हैं कि मोदी की गारंटी है सारे भ्रष्टाचारियों को जेल भेजूंगा, उसके बाद आप अजीत पवार को जो है बना देते हैं आप उप मुख्यमंत्री अपनी सरकार में, वहाँ आप शामिल कर लेते हैं। तो आपकी जो गारंटियां हैं वो गारंटियां इसी तरीके से सामने निकल करके आ रही हैं। तो इसलिए सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या ईडी और सीबीआई जो है जिस तरीके से काम कर रहे हैं, क्या ये सिर्फ विपक्षी लोगों के ऊपर ही काम कर रहे हैं? देखिए, सिर्फ इतना नहीं है कि ईडी सीबीआई विपक्षी लोगों के ऊपर काम कर रहे हैं, जो ईडी का जो, जो मुकदमे जो ईडी कायम करती है और उसमें जो कन्विक्शन रेट है वो सिर्फ जीरो पॉइंट कुछ प्रतिशत है, यानी कि वो एक प्रतिशत लोगों को भी अब तक सजा उसमें नहीं दिलवा पाती है।
जी।
अधिकतर अधिकांश ईडी के जो मुकदमे हैं वो सारे राजनीतिक हैं और राजनीतिक दलों के ऊपर हैं।
जी।
और जहाँ जहाँ ईडी जो है मतलब राजनीतिक दलों के ऊपर काम कर कार्रवाई करती है, वहाँ जो शामिल हो जाता है भारतीय जनता पार्टी में, वहाँ ईडी की कार्रवाई रुक जाती है। सोशल मीडिया पर एक जो था वो ऑडियो क्लिप वायरल हो रही थी, वो पता नहीं कितनी असली है कितनी नकली है, क्योंकि सोशल मीडिया पर बहुत सी चीज़ें वो भी फर्जी वायरल होती हैं होती हैं। उसमें बताया जाता है कि साहब एक ईडी का अधिकारी जो है किसी विधायक को फ़ोन करता है कि विधायक जी मैं ईडी के दफ्तर से फलां इंस्पेक्टर बोल रहा हूँ, तो विधायक जी कहते हैं कि मैंने तो सुबह ही भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली है, तो वो कहता है कि सॉरी सर, तो कह के वो फ़ोन रख देता है।
पहले बताना।
तो यानी अगर आपने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली है तो आप ईडी के जो है आप रडार से आप हट गए हैं, और अगर आपने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन नहीं की तो आप ईडी के रडार पे हैं।
जी।
जिस समय महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे की सरकार बनी उद्धव सिंह उद्धव ठाकरे को हटा करके, उस समय था वो कहा गया था कि ये ईडी की सरकार है, और उसके बाद फिर देवेंद्र फडणवीस ने जो कहा था कि हाँ ये ईडी की सरकार है, एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस, मतलब उन्होंने इस तरह उसको सिनोनिम बनाने की कोशिश की थी, लेकिन एक तरीके से उन्होंने कह तो दिया था कि हाँ ये ईडी की सरकार है।
जी।
तो भारतीय जनता पार्टी जगह जगह ईडी की सरकारें बनाना चाहती है और ईडी की सरकारों के दम पे ही प्रशासन अपने हाथ में लेकर के 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले कोई बड़ा खेल करना चाहती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को ये भरोसा बिल्कुल नहीं है कि उसकी दो सौ बहत्तर सीटें भी आ रही हैं।
जी। जी जी।
आज सुबह ही संजय राउत ने एक ट्वीट की, मतलब उनकी एक बाइट आई है कि 400 सीटें तो छोड़िए, आप 200 सीटें भी नहीं जीत रहे हैं। तो ये वास्तव में जो है हकीकत है कि अगर इस तरीके की सब चीज़ें नहीं हों और इंडिया गठबंधन एकजुट होकर के मैदान में जाता है तो भारतीय जनता पार्टी को 200 सीट के भी लाले पड़ रहे हैं, ये समझा जा सकता है।
जी।
आंचल जी।
जी बिल्कुल अमलेंदु जी, यही बात है और हम लगातार इस पर चर्चा कर रहे हैं कि bjp बुरी तरीके से तरीके से घबराई हुई है, वो डरी हुई है। उसका डर यही है कि लोकसभा चुनाव में क्या होगा। अब राम मंदिर का मुद्दा तो भुनाने की कोशिश की जा रही थी, उसमें तो आपने देखा कि क्या कुछ हुआ। अब जिस तरीके से जनता परेशान है और तमाम बड़े मुद्दे हैं, rahul gandhi bharat jodo न्याय यात्रा में उन मुद्दों को उठा रहे हैं, इंडिया गठबंधन उन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ रहा है और जो समीकरण बन रहा है उसे देखते हुए bjp बुरी तरह से घबराई हुई है। इसीलिए इंडिया गठबंधन को कमजोर करने की भी कोशिश की जा रही है। लगातार विपक्ष के नेताओं को भी आप देखें तो समन भेजे जा रहे हैं, उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है, एक प्रेशर जो है विपक्ष के नेताओं पर बनाया जा रहा है। अब अगर bjp को डर नहीं है, bjp को इस बात का बौखला, बात की बौखलाहट नहीं है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में क्या कुछ होगा और उसकी जो बताया ये जा रहा है, क्योंकि खबरें यही चल रही हैं, अंदर की बात यही है कि bjp ने सर्वे करा लिया है और उस सर्वे में राज्यों में बुरी तरीके से हार रही है, चाहे वो बिहार हो या फिर झारखंड हो, इन राज्यों में उसकी स्थिति ठीक नहीं है। यहाँ तक कि महाराष्ट्र का जो सर्वे आया उस पर भी हम कई बार चर्चा कर चुके हैं कि वहां पर भी congress प्लस जो है वो bjp से कहीं आगे है और bjp प्लस जो है वो पीछे है। अब ऐसे में विपक्ष के नेताओं को तोड़ने की कोशिश और उन्हें अपने साथ जोड़ने की कोशिश लगातार bjp कर रही है। नीतीश कुमार को अपने पाले में लाया गया और इससे और बड़ा सबूत क्या ही bjp दे सकती है, क्योंकि उसने बता दिया कि हाँ हम डरे हुए हैं, हम घबराए हुए हैं, इसीलिए नीतीश कुमार को अपने पाले में लाने की कोशिश ने bjp ने कोशिश की और उसे कामयाबी भी मिल रही है किस तरीके से अपने पाले में लाया जा रहा है। लेकिन जनता जो मुद्दों को देख रही है और जो ये समझ रही है कि आने वाले दिनों में उसके साथ क्या कुछ होने वाला है, उसे इस बात का अंदेशा है कि अगर bjp जीतेगी तो क्या होगा और अगर जो न्याय और हक की बात कर रहे हैं वो जीतेंगे तो क्या कुछ होगा। तो जनता का जो मूड है वो तो नहीं बदलने वाला, भले ही विपक्षी नेताओं जो है नेताओं को आप अपने पाले में कर लीजिए। अब इसी बीच आप देखिए अमलेंदु जी, हम बात कर रहे हैं झारखंड की Hemant Soren की, तो Hemant Soren को लेकर bjp ने इनाम भी घोषित कर दिया है। 11 लाख का इनाम Hemant Soren को पर घोषित किया गया। अब आप बताइए, एक मुख्यमंत्री जिसका प्रोटोकॉल होता है और उस पर इस तरीके से एक पॉलिटिकल पार्टी जो है 11 लाख का इनाम घोषित कर देती है, क्या ये सही है और क्या ऐसा किया जा सकता है? क्या मुख्यमंत्री ही लापता हो जाए देश से, ऐसा होता है? केंद्रीय एजेंसियां bjp बता रही है कि वो लापता हो गए, उन्हें ढूंढ रही है। हालांकि खबर आ गई कि वो झारखंड पहुंच गए हैं, लेकिन इनाम जो है वो bjp की तरफ से घोषित किया गया है और वो भी 11 लाख का।
देखिए, अब ये तो पॉलिटिकल स्टंट है, वो भारतीय जनता पार्टी भी कर सकती है, उसको जेएमएम भी कर सकती है, उसको congress भी कर सकती है। इस तरीके के स्टंट होते रहते हैं। स्मृति ईरानी को लेकर क्या मीटिंग में पोस्टर लग गए थे कि स्मृति ईरानी हाजिर हो, कहाँ है स्मृति ईरानी गायब है। तो ये तो देखिए राजनीतिक दल है, अपने अपने तरीके से उस पर काम करते रहते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी का इस तरीके का कोई पोस्टर जारी करती है तो ये उसका एक राजनीतिक स्टंट है, उसमें कोई रोक तो नहीं है, संवैधानिक तौर पर तो कोई रोक नहीं है। बाकी अब ये है कि वो क्या मुख्यमंत्री वास्तव में गायब हो गए थे, क्या वो फरार है मुख्यमंत्री? तो मुख्यमंत्री फरार नहीं है, मुख्यमंत्री रांची में मौजूद है। स्थिति तो ये है। लेकिन ये जरूर है कि भारतीय जनता पार्टी जो वो जरूर परेशान अब दिखाई पड़ती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ये आशा कर रही थी कि शायद Hemant Soren को वो इस तरीके से दबाव में लेकर के और भारत या तो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिला लेगी या फिर जो है वो वहाँ सरकार गिरा देगी। अब वहाँ सरकार गिरने की स्थिति भी नहीं है और भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने से Hemant Soren ने एक तरीके से इनकार कर दिया है। उनका जो पोस्टर जो वायरल हो रहा है, जो आपने दिखाया भी कि मैं झुकेगा नहीं, वो लिख रहे हैं, वो ट्राइबल आर्मी, यानी कि पूरे देश भर में एक संदेश जो आदिवासियों के बीच जा रहा है कि जो देश का एक तरीके से इकलौता आदिवासियों की पार्टी है और जिसका मुख्यमंत्री आदिवासी है, उसकी सरकार को किस तरीके से अस्थिर करने के लिए और उसको गिरफ्तार करने के लिए भारतीय जनता पार्टी जो है वो सारे दांव पेच खेल रही है।
जी।
तो इसका मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी को ही कुल मिलाकर के आगे जाकर जाकर के नुकसान होगा और पूरे देश में आदिवासियों में ये बात जाएगी कि भारतीय जनता पार्टी आदिवासियों की एक तरीके से शत्रु हो गई है और आदिवासियों का नेतृत्व को उभरना नहीं, उभरने देना नहीं चाहती है। और इसी बात को Hemant Soren लगातार जो बात कह रहे हैं और जिस तरीके से वो ट्राइबल आर्मी नाम का जो आपने दिखाया सोशल मीडिया पे, जो ट्विटर पे उसमें हैंडल है, उसने जिस तरीके से ट्वीट किया, जिस तरीके से आदिवासी लोग जो है सोशल मीडिया पर सब कमेंट कर रहे हैं, उससे ये भारतीय जनता पार्टी के लिए दिक्कतें ही पैदा होने जा रही हैं।
जी।
लेकिन मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी शायद इसी सोच पर काम करती है कि अगर राज्यों का प्रशासन उसके हाथ में होगा तो प्रशासनिक मशीनरी के जरिए जो है वो सर, मतलब लोकसभा चुनाव में कब्जा कर सकती है सरकार, मतलब केंद्र सरकार में आ सकती है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के सामने बड़ा संकट यही है कि किस तरीके से दो सौ बहत्तर का आंकड़ा उसके पास आए चुके अब उसके पास उसके सहयोगी मूल बचे भी नहीं है। शिवसेना उससे अलग हो चुकी है। अब जो शिवसेना टूटी हुई एकनाथ शिंदे वाली उसके साथ में है, तो उस एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना का कोई कोई मतलब मतलब नहीं है जनता के बीच में। नीतीश कुमार भले ही उसके साथ चले गए हैं, लेकिन नीतीश कुमार अपनी एक तरीके से कहा जाए कि वो जो भी कुछ उनके पास बचा था, राजनीतिक पूंजी थी, उसको गंवा करके जो है वो नीतीश कुमार जो है भारतीय जनता पार्टी के पास गए हैं।
जी।
अब भारतीय जनता पार्टी को नीतीश कुमार कितना वोटों का फायदा करवा पाएंगे वो अलग का मसला है। तो इसीलिए भारतीय जनता पार्टी राज्यों में अपनी सरकारें बना करके किसी भी तरीके से इस तरीके की रणनीति पर काम करना चाहती है।
जी।
हम लोग का जो शाम का कार्यक्रम होता है न्यूज़ पॉइंट, आंचल जी, मैंने लगभग एक डेढ़ साल पहले ये बात कही थी कि भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव से पहले तमाम राज्यों में जो विपक्ष की सरकारें हैं उनको गिरा करके ऑपरेशन लोटस चला करके या कोई भी ऑपरेशन करके अपनी सरकारें या अपनी पिट्ठू सरकारें बनाना चाहेगी, ताकि प्रशासनिक मशीनरी के जरिए 2024 के लोकसभा चुनाव में जाए।
जी। हम्म। जी बिल्कुल।
क्योंकि जनता के जरिए भारतीय जनता पार्टी जीत करके नहीं आ रही है, ये भारतीय जनता पार्टी भी अच्छी तरीके से समझती है और देश की जनता भी समझती है।
जी।
आंचल जी।
जी अमलेंदु जी, और ये दिखाई भी पड़ रहा है जो आपने कहा था वो अब नजर भी आ रहा है और इसीलिए आप देखिए बाबूलाल मरांडी का भी एक ट्वीट जो है आ गया है, ग्यारह हजार का उन्होंने इनाम रखा है। तो इस तरीके से ट्वीट जो है वो bjp के नेता कर रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि Hemant Soren जो है वो लापता है। लेकिन दूसरी तरफ जेएमएम ये दावा कर रही है कि हम रणनीति के तहत आगे बढ़ रहे हैं और कोई लापता नहीं है, वो झारखंड पहुंचे हुए और आकर यहाँ पर पूछताछ करिए। तो वहां पर ईडी को बुलाया जा रहा है कि आकर यहाँ पर पूछताछ करिए और क्या कुछ आगे होगा वो देखने वाली बात होगी। लेकिन मनोज पांडे ने क्या कुछ कहा है अमलेंदु जी, वो बयान आपको सुनाते हैं क्योंकि बड़ा बयान उनका सामने आया है और सभी इंतजार कर रहे थे कि क्या कुछ कहना है मुख्यमंत्री Hemant Soren का और उनके पार्टी का, क्योंकि लगातार bjp ही अभी बयानबाजी कर रही थी, उसके तरफ से बड़ी बड़ी बातें कही जा रही थी। बताया जा रहा था कि ईडी ने दिल्ली पुलिस से कह दिया है कि आप Hemant Soren लापता हो गए, आप उन्हें सर्च करके लाइए, इस तरीके की खबरें चल रही हैं। और ये राजनीति का एक बुरा दौर जो है वो देखने को मिल रहा है कि जहां पर जनता के द्वारा एक मुख्यमंत्री जो चुन के मुख्यमंत्री बना है, एक नेता जो चुनकर आया है और उसको किस तरीके से हटाने के लिए, उसे जेल भेजने के लिए और भ्रष्टाचार के आरोप जो है वो लगाए जा रहे हैं, लेकिन उस भ्रष्टाचार की जांच हो पूरी तरीके से और उसके बाद क्या कुछ कुछ है वो कोर्ट में अपनी एक जो पूरी प्रक्रिया होती है वो चलनी चाहिए, क्योंकि अन्य राज्यों में भी ठीक ऐसे ही हो रहा है कि पहले जेल भेज दिया जाता है और उसके बाद जो प्रक्रिया है वो आगे बढ़ रही है। तो तमाम तरह के सवाल वो bjp पर उठ रहे हैं, bjp सरकार पर उठ रहे हैं। और इसी बीच जेएमएम ने जो दावा किया, मनोज पांडे का जो बयान आया है वो सुनाते हैं आपको, क्या कुछ उन्होंने कहा है सुनिए।
देखिए, ये सब कुछ रणनीति है, इसका खुलासा नहीं किया जा सकता। तानाशाहों से लड़ने के लिए एकजुट होकर एक पुख्ता रणनीति के तहत हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। इंतजार कीजिए, देखिए।
bjp bjp ने एक एफआईआर दर्ज करा दिया है वहां अरगोड़ा थाना में कि राज्य के मुख्यमंत्री लापता हैं और इनाम की भी घोषणा कर रखी है ग्यारह हजार रुपए।
मीटिंग में शामिल होंगे। मिसिंग रिपोर्ट में
कभी कभी ब्रजभूषण शरण सिंह पर एफआईआर किया था क्या इन्होंने लापता होने का? और स्वामी चिन्मयानंद और सेंगर सरीखे इनके नेता जो थे जो गायब हो जाया करते थे, उन पर भी एफआईआर होना चाहिए। इस तरह की हास्यास्पद बातें जो भाजपा के वरिष्ठ नेता अपने आप को मानते हैं, न करें तो बेहतर।
कहाँ है?
अमलेंदु जी, ये बयान जो है वो मनोज पांडे का है, जेएमएम के नेता हैं, और किस तरीके से उन्होंने बड़ी बात कह दी है, बड़ा बयान अब तक का सामने आया है जेएमएम का, और किस तरीके से कटाक्ष bjp पर किया गया है, क्योंकि bjp के नेता लगातार इनाम की घोषणा कर रहे थे। अभी हमने आपको बताया कि bjp जो है कोई 11 लाख, कोई 11,000, कोई 11 रुपए का इनाम Hemant Soren पर रख रहा है और इनाम घोषित करके बताया जा रहा है कि वो लापता है। लेकिन जेएमएम ने सवाल खड़ा कर दिया है कि अभी तक आपने बृजभूषण पर इस तरीके से एफआईआर नहीं की और ना ही बृजभूषण को लापता घोषित किया आपने। तमाम तरह के सवाल उनके द्वारा उठाए जा रहे हैं और इसके साथ ही उनका यह भी कहना है कि तानाशाहों से लड़ने के लिए हम एक रणनीति के तहत आगे बढ़ रहे हैं। तानाशाही जो है वो शब्द उनके द्वारा लाया गया है, तो क्या कुछ जो आरोप लगाए जा रहे हैं क्या वो सही है? जेएमएम की तरफ से क्या तानाशाही चल रही है? क्या मोदी सरकार तानाशाही कर रही है?
देखिए, अब मोदी सरकार तानाशाही कर रही है या नहीं कर रही, ये सवाल तो जनता के ऊपर छोड़ देना चाहिए, जनता तय करे। लेकिन जो आरोप जेएमएम लगा रहा है, उसी तरीके के आरोप कल जो थे वो मल्लिकार्जुन खड़गे ने उड़ीसा में जो थे वो लगाए और उन्होंने साफ साफ घोषणा की कि अगर 2024 में मोदी जी फिर से आए आते हैं तो फिर उसके बाद देश में चुनाव नहीं होगा और ये आपके पास आखिरी मौका है कि चुनाव हो तो लोकतंत्र को अगर आपको बचाना है तो आप इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से हटाइए और वरना फिर अगर आपको गुलामी पसंद है तो भारतीय जनता पार्टी को आप चुनाव लेकर के आइए। तो यानी जो बात जेएमएम कह रही है वही बात congress भी कह रही है, वही बात अन्य विपक्षी दल भी कह रहे हैं। यही बात जो है तम, अरविंद केजरीवाल भी एक तरीके से कह रहे हैं, यही बात जो है वो टीएमसी भी कह रही है। तो सब लोग इस तरीके की बातें कर रहे हैं। अब ये कितना है कि अब देखिए, अब, अब मुख्यमंत्री अगर गायब है और भारतीय जनता पार्टी उस पर कोई पोस्टर जारी कर रही है तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि जो जेएमएम ने सवाल उठाया कि भाई आपने भारतीय जनता पार्टी के, जैसे उन्होंने नाम लिया बृजभूषण शरण सिंह का, पहली बात तो ये है कि क्या Hemant Soren के ऊपर कोई एफआईआर दर्ज है जिसमें Hemant Soren गायब है? क्या ईडी ने अभी तक कोई एफआईआर दर्ज की है जिसमें Hemant Soren को वांटेड है और Hemant Soren गायब गायब हो गए? जब अभी तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं है तो Hemant Soren गायब क्यों हो जाएंगे और कहाँ गायब हो जाएंगे? तो एक मुख्यमंत्री कहाँ गायब हो जाएगा? तो कुल मिलाकर के ये एक राजनीतिक स्टंट है और भारतीय जनता पार्टी जो एक तरीके का एक राजनीतिक स्टंट इस पर कर रही है और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को इस तरीके के स्टंट करने चाहिए, चूंकि सबको दिखाना होता है कि हम बहुत पाक साफ हैं और दूसरा जो है बहुत भ्रष्ट है। तो ये एक राजनीतिक प्रक्रिया है और उस राजनीतिक प्रक्रिया के तहत ये कर रही है।
जी।
लेकिन जेएमएम जिस तरीके के सवाल उठा रही है और जेएमएम के एक और प्रवक्ता हैं और महासचिव हैं सुप्रियो भट्टाचार्य, उन्होंने भी जो है ये बताया है कि किस तरीके से कल जो थी वो ईडी की टीम पहुंची थी और क्या क्या उस जांच पड़ताल की थी और जिस ज़मीन के बारे में बताया गया वो ज़मीन बिक ही नहीं सकती है, मतलब भुइयारी ज़मीन है वो ही उनका कहना ये जिस ज़मीन के बारे में ईडी पूछताछ कर रही थी वो ज़मीन बिक ही नहीं सकती है, तो ज़मीन बिक ही नहीं सकती है तो उसमें भ्रष्टाचार कहाँ से वो जो बिकी ही नहीं ज़मीन। तो तो ये कुल मिलाकर के यानी कि ईडी के हाथ अभी भी खाली हैं और ईडी को कुछ मिला नहीं है, एक तरीके से आप इस तरीके को समझ सकती हैं।
हम्म। जी।
इससे पहले भी Hemant Soren की सरकार को था वो अस्थिर करने की कोशिशें की गई थी, जब वो एक खान के जो है लीज के मामले को लेकर के चुनाव आयोग में जो थी वो शिकायत दर्ज की गई थी, तो चुनाव आयोग का उसमें था वो आ गया था कि वो गवर्नर जो इसमें कुछ फैसला लें और गवर्नर ने उसमें कोई फैसला ना लेते हुए अपने पास वो फाइल जो थी वो दबा के रखी हुई थी। उस समय भी इसी तरीके की कोशिश हुई थी, तब भी प्रयास यही था कि किसी तरीके से झारखंड में Hemant Soren की सरकार गिरा करके वहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई जाए या फिर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए या फिर Hemant Soren जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलना स्वीकार कर लें। तो अब स्थिति यह है कि Hemant Soren ने जबरदस्त तरीके से भारतीय जनता पार्टी को आईना दिखा दिया है और एक तरीके से कहा जाए कि Hemant Soren ने भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने से मना करते हुए और जिस तरीके से उनके नेताओं के बयान है कि मोदी सरकार की जो तानाशाही जिसे कह रही है जेएमएम, उस तानाशाही के सामने एक तरीके से झुकने से इनकार जो है वो कर दिया है।
हम्म। हम्म।
आंचल जी।
जी अमलेंदु जी, और क्योंकि ये बातें इसलिए चल रही हैं क्योंकि ठीक ऐसे ही आप देखें तो बाकी और राज्यों में हो रहा है और महाराष्ट्र इसका बड़ा उदाहरण माना जाता है, जहां पर ईडी के बल पर किस तरीके से बड़े-बड़े नेताओं को अपने पाले में लाया जाता है और जैसे ही वो पाले में आते हैं उसके बाद सारे केसेस जो है वो बंद हो जाते हैं, फाइल मिलना बंद हो जाती है। जैसे छगन भुजबल का जो मामला है वो आपने बताया। तो इस तरीके की चीजें देखने को मिलती है और इसीलिए इस बात की चर्चा हो रही है कि क्या Hemant Soren को अपने पक्ष में लाने की कोशिश bjp कर रही थी और उन्होंने आने से मना कर दिया, जिसके बाद ये सारी कार्रवाई हो रही है। और बताया तो ये भी जा रहा है कि 35 लाख का कैश जो है वो उनके घर से जब्त हुआ है और दूसरी तरफ से दावा ये किया जा रहा है, जो विपक्षी दल है वो ये बता रहे हैं कि bjp इस तरीके से काम करती है और घर पर कैश जो है वो रखाया गया है और एक साजिश के तहत ये सारा काम हो रहा है। तो इस तरीके के आरोप और प्रत्यारोप जो हैं वो चल रहे हैं। लेकिन इसी बीच आरजेडी के राज्यसभा सांसद मनोज झा ने भी जो कुछ भी कार्रवाई हो रही है, क्योंकि बिहार में भी कार्रवाई तेज हो गई है और उन्होंने भी इस पर बड़ा बयान दे दिया है। क्या कुछ उन्होंने कहा है वो आपको सुनाएंगे अमलेंदु जी, लेकिन उससे पहले आप देखिए कि ये सिर्फ झारखंड तक ही सीमित नहीं है, अन्य राज्यों में भी ईडी सीबीआई सक्रिय है। बिहार में अगर आप देखेंगे तो लालू जो है और उनको किस तरीके से जेल भेजने की तैयारी चल रही है, उन्हें भी पूछताछ के लिए बुलाया गया और उसके बाद तेजस्वी यादव को भी पूछताछ के लिए बुलाया गया, तो उन दोनों से पूछताछ चल रही है। लगातार ईडी और सीबीआई लोकसभा चुनाव से पहले सक्रिय नजर आ रही है और इससे पहले अगर आप देखेंगे तो कार्रवाई हुई है, लेकिन इतना ज्यादा जो सक्रियता है इस पर सवाल यही खड़ा हो रहा है कि सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर ही क्यों सवाल खड़े हो रहे हैं, विपक्ष के नेताओं की ही जांच क्यों हो रही है। बड़े बड़े नेता जिन पर आरोप लगते हैं भ्रष्टाचार के, और congress ने तो कई नेताओं के नाम गिनाए हैं, Hemant Soren पर तो कार्रवाई हो रही है, लेकिन हिमंता बिस्वा शर्मा को लेकर जो congress आरोप लगा रही है उन पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। तो ईडी सीबीआई की जो सक्रियता है वो सवालों के घेरे में है और इसीलिए इस पर आरजेडी ने भी हमला बोलना शुरू कर दिया है और लगातार वो हमला बोल ही रही है। और इसी बीच राज्यसभा सांसद मनोज झा ने क्या कुछ कहा अमलेंदु जी वो आपको सुनाते हैं, किस तरीके से उन्होंने ईडी सीबीआई को लेकर bjp पर करारा हमला बोला है, सुनिए।
देखिए, इसमें हेडलाइन मैनेजमेंट कितना है और क्या है मैं नहीं जानता। एक मुख्यमंत्री हैं, उनकी प्रोटोकॉल होते हैं और कहते हैं कि आप ईडी Hemant Soren जी को खोज रही है। चक्कर क्या है ना, ये सबको ढूंढेंगे। इनकी आप देखिए ना रफ्तार क्या चल रही है। हमें तो लगा था कि राम मंदिर के बाद इनका मन ठंडा हो जाएगा, लेकिन वहां प्राण प्रतिष्ठा की अपने अंदर के राम को पहले वो नाथू राम वाला राम बना लिया, बापू वाला हे राम नहीं। अब यहाँ आप कल आपने देखा है लालू जी के साथ, आज तेजस्वी जी के साथ होगा, उधर महाराष्ट्र में चल रहा है, तमिलनाडु में चल रहा है। तो अब ये विपक्ष को तो ये मान लेना चाहिए कि उनको चुनाव भी लड़ना है और इन एजेंसीज से भी संघर्ष करना है, लेकिन नतीजे अगर उलट आए ना तो जो लोग आज ईडी, IT, CBI से ये करवा रहे हैं सबके सब जद में आएंगे। हमें तब भी कष्ट होगा, लेकिन हम कहेंगे सर शुरुआत तो आप लोगों ने की थी।
देखिए अमलेंदु जी, बड़ा बयान जो है वो आरजेडी की तरफ से दिया गया है कि अगर नतीजे उलट आए तो फिर आज जो ईडी सीबीआई कर रहे हैं वो भी इज्जत में आएंगे। और ये बड़ा बयान उनके तरफ से दिया गया है कि उस वक्त भी तकलीफ होगी, लेकिन शुरुआत आपने की है। तो ये पूरी तरीके से राजनीतिकरण हो गया है कि अगर हम सत्ता में रहेंगे तो हम विपक्ष के नेताओं पर कार्रवाई करेंगे और अगर आप सत्ता में आइएगा तो आप फिर हमारे ऊपर कार्रवाई करिएगा।
देखिए, ये बात मनोज झा जो कह रहे हैं, इस बात को अनुराग ठाकुर जो केंद्रीय मंत्री हैं वो पहले कह चुके हैं कि अगर congress सरकार में आ गई तो वो जो है फिर अपने नेताओं के सारे केस वापस करवाई, एक तरीके से उन्होंने ये कहा था। उसके उलट अब मनोज झा जो कह रहे हैं वो उसके उलट एक तरीके से ये कह रहे हैं कि अगर, अगर हम सरकार में आ गए तो हम आपके साथ भी अब यही बर्ताव करेंगे जो आप जो है हमारे साथ कर रहे हैं। तो ये तो देखिए, इस सरकार में खासतौर से मोदी जी के आने के बाद भारतीय जनता पार्टी जो है एक तरीके से एकदम बदल चुकी है और भारतीय जनता पार्टी बची कहीं नहीं है, ये मोदी पार्टी है। तो मोदी पार्टी जिस तरीके से विपक्ष के साथ एक तरीके से कहा जाए जो शत्रुपूर्ण व्यवहार कर रही है, वो शत्रुपूर्ण व्यवहार फिर जाहिर सी बात है कि जब दूसरे लोग आएंगे तो वो इनके साथ करेंगे। तो अब वो मोदी जी की पार्टी मतलब भारतीय जनता पार्टी में बचा कौन है, सवाल तो ये है कि मोदी जी और amit shah जी के अलावा कोई भारतीय जनता पार्टी में हैवी की नहीं है, ये तो देखना पड़ेगा, चिराग लेकर ढूंढना पड़ेगा कि पार्टी में बचा कौन है, क्योंकि सारे नेता तो मोदी जी ने खुद ही अपने ठिकाने लगा दिए हैं एक तरीके से कहा जाए, पुराने जितने भी नेता थे भारतीय जनता पार्टी के। तो लेकिन जो भी मोदी जी के प्रति आज आस्थावान है तो वो भी इसकी जद में आएंगे। और देखिए, एजेंसियों को सब पता रहता है, और जैसे कि कहा था supreme court ने कि सीबीआई जो है वो सरकार का तोता है, तो ये तोता आज जिसके पास है एक तरीके से कहा जाए, चाहे सी डी सीबीआई हो चाहे ईडी हो, ये तोता आज जिस मालिक के पास है कल दूसरे मालिक के पास होगा तो उसके लिए काम करेगा। तो मनोज झा का ये कहना तो एक तरीके से सही है कि भाई फिर उस तरीके से काम होगा। तो अब तोता, देखिए दिक्कत क्या है असल में विपक्ष के साथ में कि जब विपक्ष के लोग सरकार में आते हैं तो फिर वो या फिर बहुत ज़्यादा जो है स्पष्टतावादी और बहुत ज़्यादा जो शुचिता वाले बन जाते हैं और फिर इस तरीके की कार्रवाई जो है वो बदले की नहीं करते हैं। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने खासतौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और amit shah जी ने जो है ये रास्ता विपक्ष के लोगों के लिए खोल दिया है कि अगर आपको धोखे से भी मौका मिल जाए तो आप भी इसी तरीके की बदले की कार्रवाइयाँ जो है वो आप कीजिएगा। तो अब अगर इसके बाद कुछ ऐसा होता है जैसा मनोज झा कह रहे हैं और उसके बाद फिर कार्रवाइयाँ भारतीय जनता पार्टी के लोगों के ऊपर होती हैं तो ठीक है, उस तरीके से चीज़ें होंगी, उस, उस तरीके से किया जाएगा। तो लेकिन है, लेकिन मुझे लगता है कि इसमें इस मामले पे पूरा इंडिया गठबंधन जो है उसको कोई स्पष्ट एक नीति जो है, स्पष्ट घोषणा करनी चाहिए कि अगर हम सरकार में आए तो इस तरीके जो केसेस जो किए जा रहे हैं उनका उनका क्या होगा उन, इन केसेस का, और भारतीय जनता पार्टी के लोगों की जो भ्रष्टाचार है उन पर क्या इंडिया गठबंधन का रुख होगा। इंडिया गठबंधन को ये एक तरीके से कहा जाए स्पष्ट करने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर के Hemant Soren की जो फिलहाल की रणनीति है उससे भारतीय जनता पार्टी चकमा खा गई है।
हम्म।
Hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे सीधे आईना दिखा दिया है और ये पोस्टर जारी करवा करके, वो अब चाहे उन्होंने जारी किया हो, चाहे उनकी पार्टी ने किया हो या उनके समर्थकों ने जारी किया हो कि मैं झुकेगा नहीं, जो उनको पोस्टर जारी किया गया है Hemant Soren के समर्थकों की तरफ से, यानी कि Hemant Soren प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने झुकने वाले नहीं हैं, चाहे ईडी और सीबीआई और जो भी संस्थाएं हैं वो किसी भी तरीके की कार्रवाई करें।
जी।
Hemant Soren जो है वो ना तो भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने वाले हैं, ना इंडिया गठबंधन छोड़ने वाले हैं और ना जो है वो झुकने वाले हैं और वो मजबूती के साथ खड़े हुए हैं। कुल मिलाकर के आज के सारे घटनाक्रम का यही संदेश एक जाता है आंचल जी।
जिमलिंदु जी, और लगातार इस बात की चर्चा हो रही है, लगातार बताया ये जा रहा है कि इंडिया गठबंधन को कमजोर करने के लिए विपक्षी दल जो इसमें शामिल हैं उन पर प्रेशर बनाया जा रहा है, उन पर दबाव बनाया जा रहा है। ईडी सीबीआई सक्रिय है और उन पर दबाव बना बनाकर ये कहा जा रहा है या तो आप bjp के साथ आइए या फिर अगर आप bjp के साथ नहीं आ रहे हैं तो फिर आप इंडिया गठबंधन छोड़ दीजिए। और नीतीश कुमार और तमाम जो आप देखें शिवसेना को तोड़ा गया, एनसीपी, इससे ये साफ है कि bjp में घबराहट है और bjp अब जनता के सहारे सरकार नहीं चलाना चाहती। अब देखिए, लोकतंत्र की हम बात करते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विदेशों में जब जाते हैं तो वो भी लोकतंत्र की बात करते हैं कि सबसे विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और तमाम बातें कही जाती है। लेकिन इसी लोकतंत्र में आप देखें कि बदले की भावना से कार्रवाई चल रही है, जनता के क्या कुछ मुद्दे हैं उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है और जो मुद्दे उठा रहे हैं, rahul gandhi ने आज बिहार में बहुत बड़ा बयान दिया और उन्होंने कहा कि अगर आप जमीन आपकी हड़पी जा रही है, अगर इसका मुद्दा आप उठाएंगे, किसानों की समस्या का मुद्दा उठाएंगे और अगर आप जनता की समस्याओं की बात करेंगे तो फिर आपको उसके बाद आप पर अटैक होंगे और एक तरीके से आप पर कार्रवाई करनी शुरू कर दी जाती है। तो ये अगर आज का विपक्ष जो बताया ये जा रहा है कि बेहद कमजोर हो गया है, लेकिन वो कमजोर किया किसने? क्योंकि मोदी सरकार की जो तानाशाही रवैया है वो उसे कमजोर करने में लगी हुई है। क्योंकि जब विपक्ष किसी भी मुद्दे को उठाता है तो उसको किस तरीके से परेशान किया जाता है और ये दिखाने की कोशिश की जाती है कि अगर आप सिस्टम से लड़ोगे, जो एक बहुत, अगर अमलेंदु जी आप देखेंगे कि हर किसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अगर आप सिस्टम से लड़ेंगे तो आप टूट जाएंगे। मतलब ये है कि ये लोकतंत्र नहीं है, एक ऐसी विचारधारा की सरकार चल रही है जहां पर सिर्फ और सिर्फ एक ही व्यक्ति है जो डिसाइड करता है कि क्या कुछ होगा। यहां पर जनमत जो है उसका कोई महत्व नहीं है।
नहीं देखिए, जनमत का तो भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई महत्व कभी नहीं रहा है और जनमत का अगर महत्व होता तो भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में सत्ता में आने से पहले जनता से जो वायदे किए थे वो वायदे पूरे हो जाने चाहिए थे। हर साल दो दो करोड़ रोजगार मिलने चाहिए थे, गैस का सिलेंडर जो था वो आ, सस्ता हो जाना चाहिए था, पेट्रोल पैंतीस रुपये लीटर हो जाना चाहिए था, ये सब तो कुछ हुआ नहीं। सौ स्मार्ट सिटी बन जानी चाहिए थी, बुलेट ट्रेन चल जानी चाहिए थी, किसानों की आमदनी दोगुनी हो जानी चाहिए थी, ये सब तो कुछ हुआ नहीं। तो जिस तरीके की ये सब चीज़ें, तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी के पास, और दूसरी एक, एक तरीके तो बिल्कुल सही है जो मनोज झा कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी की राम मर्यादा पुरुषोत्तम राम में आस्था बची नहीं है कोई, क्योंकि अगर मर्यादा पुरुषोत्तम राम पे आस्था होती तो आप राम मंदिर के बहाने आप जाते, आपको ये सब करने की आवश्यकता नहीं पड़ती।
जी
यानी वो इवेंट जो था वो सिर्फ एक दिन का ही इवेंट होकर के रह गया और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का अब राम पे भरोसा नहीं रहा। अब राम की आप बात नहीं कर रहे हैं, आप नहीं सुनते होंगे अब जय श्री राम करते हुए भारतीय जनता पार्टी के लोगों को।
तो ये जिस तरीके की लोग हैं, जिस तरीके के और जिसका जिस तरीके का इनके सब आचरण सब सामने आते हैं, तो उससे ये कुल मिलाकर के विपक्ष के आरोप एक तरीके से कभी कभी सच साबित लगते हैं कि शायद वास्तव में भारतीय जनता पार्टी की, कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम में कोई आस्था नहीं है, वरना उस इस समय उसको था वो राम के जरिए था चुनाव में जाना चाहिए था, वो राम के जरिए चुनाव में नहीं जा रहे हैं, वो बल्कि ईडी और सीबीआई के सहारे जो चुनाव में जा रहे हैं।
जी।
इसका मतलब वो भारतीय जनता पार्टी की आस्था जो है वो मर्यादा पुरुषोत्तम राम में ना होकर के ईडी और सीबीआई में ज़्यादा उनकी आस्था है और उसी के जरिए वो सरकार में आना चाहते हैं। कुल मिलाकर के ये, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की आस्था को भी एक तरीके से कहा जाए तो हेमंत सोरेन ने डिगा दिया है। अब देखना यह कि भारतीय जनता पार्टी की आस्था किसमें होती है। यहाँ चलिए।
जी अमलेंदु जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करने के लिए और हमारे तमाम दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे हैं किस तरीके से हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करने की एक बड़ी साजिश जो है वो चल रही थी और आरोप ये लगाया जा रहा है विपक्ष के तरफ से, जो विपक्षी दल है वो आरोप लगा रहे हैं कि bjp के इशारे पर ईडी सीबीआई काम कर रही है और इसीलिए हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई। लेकिन हेमंत सोरेन ने यह दिखा दिया है कि मैं झुकूंगा नहीं और इसके साथ ही उन्होंने ये भी बता दिया है ना तो गठबंधन तोड़ूंगा और ना ही मैं bjp में आऊंगा, जो करना है वो करिए। और इसके साथ ही मनोज पांडे का वो बड़ा बयान जो सामने आया, जहां पर उन्होंने कहा कि तानाशाहों के खिलाफ हम रणनीति के तहत आगे बढ़ रहे हैं, वो बयान भी हमने आपको सुनाया और ये बताया कि किस तरीके से bjp की जो रणनीति है वो झारखंड में तो फिलहाल फेल होती हुई नजर आ रही है, लेकिन आगे क्या कुछ होता है इस पर हमारी नजर बनी हुई है और हम आपको बताएंगे कि आगे क्या कुछ हो रहा है। लेकिन जिस तरीके से माहौल बना हुआ है इससे ये साफ पता चल रहा है कि bjp डरी और घबराई हुई है। तो देखते रहिए db live. मैं आंचल चाहूंगी आपसे जाने के लिए इजाजत।